करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जाते ही सिल पर होत निशान। अभ्यास का हमारे जीवन में क्या महत्व है? क्या बिना अभ्यास किए जीवन की किसी भी परीक्षा में सफल हुआ जा सकता है? एक बहुत बड़ा प्रश्न होता है हमारे सामने कि हम मेहनत तो कर रहे हैं, प्रयास तो कर रहे हैं, ऐसी कौन सी चीज़ है जो हमें रोक रही है? अक्सर CGPSC की तैयारी करने वाले छात्रों के मन में ये प्रश्न होता है कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो उन्हें सफलता से रोक रही है। मैं दो साल से तीन साल से प्रयास कर रहा हूँ, मैंने मेंस की पढ़ाई दो बार कर ली है, मैंने प्रारंभिक परीक्षा की पढ़ाई दो बार कर ली है, मैंने पूरा का पूरा सिलेबस कईयों बार पढ़ लिया है, फिर भी ऐसी कौन सी चीज़ है जो मुझे सफल होने से रोक रही है? दोस्तों, यहाँ जो मैंने मुहावरा लिखा है या कहावत लिखी है, उसकी एक लाइन लिखी है और इस उद्देश्य से लिखी है कि सबको इसके आगे की लाइन पता है। दुविधा ये है कि इसकी लाइन पता होने के बावजूद हम इसे वास्तविक जीवन में कितना उतार पाते हैं। जैसा कि थोड़ी देर पहले मैंने कहा कि सभी छात्र ये प्रश्न लेके आते हैं कि का, क्या कारण है कि हमारी परीक्षा नहीं निकल पा रही है, हम अपने उद्देश्य को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, हम अंतिम रूप से चयनित नहीं हो पा रहे हैं। जितने भी कारक इनके पीछे हैं उन सबके साथ एक महत्वपूर्ण कारक जो आपको असफल, असफलता की ओर ले जाता है वो है आपका अभ्यास। हम पढ़ाई तो करते हैं, दिन रात पढ़ाई करते हैं, सात से आठ घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, अलग अलग व्यक्ति अलग अलग हिसाब से अपने अध्ययन को देते हैं। लेकिन जितना अध्ययन हम करते हैं, क्या वो अध्ययन, क्या वो पढ़ाई हमारे व्यवहार में आ पा रही है? क्या वो पढ़ा हुआ हमें याद रह पा रहा है? क्या जिन विषयों का हमने अध्ययन किया है उस विषय से संबंधित प्रश्न कैसे आते हैं, इसका ज्ञान हमें है? जो प्रश्न आते हैं उनका उत्तर लेखन कैसे करना है, क्या इसका हमें ज्ञान है? दोस्तों, जब भी हम प्रारंभिक परीक्षा में या मुख्य परीक्षा में बैठते हैं, हम जब प्रश्नों को देखते हैं, उदाहरण के लिए आप प्रारंभिक परीक्षा के हॉल में बैठे हैं, डायरेक्ट आप परीक्षा देने गए, कोई अभ्यास नहीं है आपका, आपने राज व्यवस्था को, पॉलिटी को बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, आपने लक्ष्मीकांत किताब पूरी याद की हुई है, आपने नोट्स पढ़े हुए हैं, आपने क्लासेस की हुई हैं, फिर भी आपके मन में एक संशय की स्थिति पैदा होती ही होगी। आप में से बहुत सारे छात्र इस बात को कोरिलेट करते होंगे कि मुझे ये पर्टिकुलर टॉपिक मैंने पढ़ा तो था, मुझे हल्का हल्का याद तो आ रहा है कि राष्ट्रपति की शक्तियाँ क्या होती हैं, लेकिन ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शन में से दो तो मुझे पता है कि ये नहीं होगा, लेकिन दो में कन्फ्यूज़न है कि ये होगा, ये होगा। ठीक ऐसे ही मुख्य परीक्षा में अगर आ गया कि राष्ट्रपति की शक्तियों की विवेचना कीजिए, तो मैंने ये तो पढ़ा था कि राष्ट्रपति की शक्तियाँ क्या होती हैं, अब विवेचना कीजिए कह रहा है। तो वहाँ पर हम उत्तर क्या लिख के आ जाते हैं कि राष्ट्रपति की शक्तियाँ ये ये होती हैं। प्रश्न में ये नहीं पूछा गया कि राष्ट्रपति की शक्तियाँ क्या होती हैं, प्रश्न में पूछा गया कि राष्ट्रपति की शक्तियों की विवेचना कीजिए, यानी उसके सकारात्मक, नकारात्मक और भी अन्य पहलुओं को शामिल करते हुए आपको उत्तर लेखन करना है। जी हाँ, ये सारी चीज़ें जो प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा में हमारे साथ होती हैं वो क्यों होती हैं? दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ अभ्यास के बारे में। और अभ्यास का कहने का मेरा सीधा सा अर्थ है कि क्या हम परीक्षा में शामिल होने से पहले अपनी परीक्षा को तैयार कर पाते हैं? परीक्षा को तैयार करने करने परीक्षा को तैयार करना का कहने से मेरा तात्पर्य ये है कि हम कितनी बार उस परीक्षा से संबंधित टेस्ट या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं। ये बात आप कंठस्थ याद रखिए कि अगर आप अभ्यास नहीं कर रहे हैं, अगर आप उत्तर लेखन अभ्यास नहीं कर रहे हैं, अगर आप ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को हल करने के तरीके का अभ्यास नहीं कर रहे हैं, तो आप बार-बार परीक्षा में असफल होने की संभावना आपकी बनती है। साथियों, अब प्रश्न ये उठता है कि अभ्यास किया कैसे जाए और अभ्यास करना जरूरी क्यों है? पुरानी शिक्षा पद्धति में या पौराणिक शिक्षा पद्धति में कहा जाए तो जो गुरुकुल परंपरा होती थी उसमें अधिकतम जोर होता था अभ्यास पर। धनुर्विद्या हो, तलवार चलाने की विद्या हो या ज्ञान प्राप्त करने की विद्या हो, सभी विद्याओं में अभ्यास का बड़ा महत्व था। आपने भी अनुभव किया होगा कि जो कार्य आपको नहीं आता है उस कार्य को आप एक बार में नहीं सीख पाते हैं। उदाहरण के लिए बचपन में आपने साइकिल चलाई होगी, क्या पहले ही प्रयास में आपने सफलतापूर्वक साइकिल चला ली थी? जवाब होगा नहीं। ठीक उसी तरह अगर आपको तलवार चलानी है या आपको कोई भी ऐसा कार्य करना है जिसमें आपको पूर्व अनुभव नहीं है, उसको करने के लिए आपको अभ्यास की आवश्यकता होती है। ठीक उसके उलट कितना भी कठिन से कठिन कार्य हो, अगर आप उसमें अभ्यास करते हैं तो अभ्यास के द्वारा आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं। एक और बात, कितना भी स्किलफुल व्यक्ति हो, बिना अभ्यास के वो सफलता की ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाता। मेरी बात आपको कंफ्यूजिंग जरूर लग रही होगी। उदाहरण देता हूँ, क्या जो क्रिकेट के खिलाड़ी होते हैं वो एक टेस्ट मैच या एक वनडे मैच जीत जाने के बाद अभ्यास करना बंद कर देते हैं? कोई बॉक्सिंग का प्लेयर है, क्या वो बिना अभ्यास के मैच लड़ सकता है? कोई तैराक है, क्या बिना तैराकी का अभ्यास किए वो उसमें प्रथम आ सकता है?
हम जब स्कूल में पढ़ते थे वहाँ भी हमसे क्लास टेस्ट ले जाते थे, तिमाही, अर्धवार्षिक, वार्षिक परीक्षाएं ले जाते थे। ये सारी बातें आपको ये सुनिश्चित कर देती हैं कि बिना अभ्यास के आप किसी भी परीक्षा में सफलता प्राप्त नहीं कर सकते, इसकी संभावना बहुत ही अल्प है। कुछ लोग अपवाद हो सकते हैं कि जो बिना प्रयास के सफलता प्राप्त कर ले। अब प्रश्न उठता है कि अभ्यास किया कैसे जाए, खास करके छत्तीसगढ़ की तैयारी के संबंध में, छत्तीसगढ़ पीएससी की तैयारी के संबंध में। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग की परीक्षा की तैयारी को आपने जब किया और जब इससे गुजर रहे हैं तो एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि इसमें फोर्स करने वाले ना स्कूल के टीचर हैं, ना ही घर वाले इतना ध्यान देते हैं कि आप पीएससी की तैयारी में क्या कर रहे हैं। आप केवल इतना कहते हैं कि मैं सरकारी अधिकारी बनने के लिए पीएससी की तैयारी कर रहा हूँ, लेकिन वास्तविकता ये है कि आप स्वयं से स्वयं के साथ कितना ईमानदार हैं, ये आप खुद इस बात का अनुभव करते हैं। स्वयं से ईमानदार होने का मतलब ये होता है कि आप उस परीक्षा की तैयारी केवल कहने के लिए कर रहे हैं या वास्तव में कर रहे हैं। वास्तव में करने का अर्थ ये होता है कि आप हर एक उस बात को सुनिश्चित करते हैं जिससे सफलता प्राप्त की जा सकती है। अब जब हर एक बात को सुनिश्चित करने की बात आती है तो इसमें पढ़ाई करने के साथ साथ, अध्ययन करने के साथ साथ, विषय को याद करने के साथ साथ विषय को कैसे हल किया जाएगा परीक्षा हॉल में, ये भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण विषय हो जाता है। हमने विषय को याद तो कर लिया, पढ़ तो लिया, इनपुट तो डाल लिया अपने दिमाग के अंदर, क्या सही समय पर उसका आउटपुट आ पाएगा? जब परीक्षा हॉल में होंगे तो क्या चीज़ें वैसी हो पाएंगी? जिस जीव को देखा नहीं आपने, उस जीव का अगर मैं कहूँ चित्र बनाइए तो आप कैसे बनाएंगे? ठीक वैसा ही आपके साथ होता है कि एग्जाम हॉल में जिस प्रश्न को आपने देखा ही नहीं, वो प्रश्न अचानक आ गया तो उसका उत्तर कैसे लिखेंगे? दोस्तों, एक जो सारी इतनी लंबी बातें मैंने की, इन सभी बातों के पीछे मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि आपकी CGPSC की मुख्य और प्रारंभिक परीक्षा दोनों की तैयारी में टेस्ट सीरीज एक बहुत ही बड़ा रोल निभाती है। टेस्ट सीरीज के माध्यम से हजारों प्रश्न आप हल करते हैं, चाहे वो प्रारंभिक परीक्षा के हों और मुख्य परीक्षा के हों। क्या-क्या फ़ायदे होते हैं टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के या टेस्ट सीरीज लगाने के? वो टेस्ट सीरीज कैसे भी हो सकती है, कहीं की भी हो सकती है। उद्देश्य ये है कि अधिक से अधिक प्रश्नों को हल करना। जब आप प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्नों को हल करते हैं तब आपको समझ में आता है कि किस तरह के प्रश्नों के को हल कर पाने में आप सक्षम हैं और किस तरह के प्रश्नों को हल कर पाने में आप सक्षम नहीं हैं। दूसरा, आपको समझ में आता है कि कौन से विषय आपके अच्छे से तैयार हैं, कौन से विषय आपके अच्छे से तैयार नहीं हैं। तो परीक्षा हॉल में जो आप परेशान होने वाले थे वो परेशानी आपको अभी दिख जाती है और समय रहते आप उनको सुधार लेते हैं। इससे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जो आप परीक्षा हॉल में बैठकर असफल होने के बाद अपना एक साल बर्बाद करने वाले थे, अभ्यास के द्वारा उस समय को आप बचा ले जाते हैं। समय बचाने के साथ साथ ही आप उसी प्रयास में सफलता भी प्राप्त कर ले जाते हैं। मुख्य परीक्षा की टेस्ट सीरीज में अगर आप उत्तर लेखन अभ्यास कर रहे हैं तो आपके पास ये सारे ऑप्शंस होते हैं कि किस तरह के प्रश्नों को आप हल कर पा रहे हैं।
प्रश्न पूछने का पैटर्न हो तो उसका उत्तर लिखने का पैटर्न कैसा हो। मुझे लग तो रहा था कि इस प्रश्न का उत्तर मैं लिख लूँगा, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर जब वास्तव में लिखने की बारी आई तो मैं लिखने में कितना सक्षम था। हर व्यक्ति को अपने बारे में बहुत कुछ बोल सकता है, उसको ऐसा लगता है, लेकिन आपने भी अनुभव किया होगा। अगर मैं आपसे कह दूं कि अपने बारे में आप दस लाइनें बोलिए तो एक से दो लाइन, मेरा नाम एक्स वाई जेड है, मैं यहाँ रहता हूँ, उसके बाद आपके पास कोई विषय नहीं रह जाता है बोलने के लिए। तो सोचिए, जिस विषय को आप पढ़ रहे हैं अगर उसका अभ्यास नहीं कर रहे हैं, एग्जाम हॉल में प्रश्न आ रहा है तो वहाँ लिखने के लिए आपके पास thirty words, sixty words, hundred words, one seventy five words से क्या क्या मटेरियल है, ये कैसे आएगा? ये केवल और केवल अभ्यास से आएगा। और अभ्यास आप कर सकते हैं टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से, प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज़, मुख्य परीक्षा की टेस्ट सीरीज़, और मैं तो कहूँगा कि आपको साक्षात्कार का भी अभ्यास करना चाहिए। दोस्तों, अगर आप बहुत दिनों से इस परीक्षा की तैयारी में लगे हुए हैं तो आपकी असफलता को रोकने के विभिन्न कारकों के बीच में एक कारक ये भी है कि आप उत्तर लेखन शैली या प्रश्नों को हल करने का अभ्यास करना स्टार्ट करिए। जितना अधिक से अधिक प्रश्न हो सकता है उसका अभ्यास करिए, चाहे वो मुख्य परीक्षा हो या प्रारंभिक परीक्षा। आपके उज्जवल भविष्य की शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।